कहानी गांव की सड़क, भाग एक। हर प्रदेश के हर गांव में ऐसी सड़क होती है जो नगर को जाती है। इस बार मैं बात कर रहा हूँ उधमपुर नाम के गांव की। यह गांव इस समय का ऐसा गांव है जो आज भी अस्सी के दशक में जी रहा है। मानो वैसा ही वातावरण और वैसी ही सुविधाएं, अर्थात जिस प्रकार भारत के अनेक गांवों में विकास हुए हैं, उदाहरण स्वरूप इंटरनेट, बिजली एवं अन्य आधुनिक सुविधाएं, वैसा इस गांव में कुछ नहीं है। माहौल की बात करूं तो वही रहना खाना, परंपराएं आज भी चालीस साल पुरानी चल रही हैं। आज भी घरों में मिट्टी के बर्तन एवं घर भी मिट्टी के ही बने हैं। यह गांव मानो सरकार की नज़रों से ओझल रहा, परंतु गांव की सड़क के इस घटना ने गांव-गांव, शहर-शहर ही नहीं अपितु समस्त भारत के अखबारों की सुर्खियां बटोरी और ये गांव चर्चा में आ गया। हुआ ये था, साल भर पहले की बात है। श्री मोहित गांव का एकमात्र डाकिया था। अक्सर चिट्ठियां लाने उसे शहर जाना पड़ता था और उसका आना जाना उसकी गांव की टूटी हुई सड़क से था। गांव का एकमात्र पढ़ा लिखा होने के कारण यह थोड़ा सा जागरूक भी था। इसने कई बार पंचायत में गांव की टूटी हुई सड़क को लेकर बात उठाई, परंतु कोई कार्यवाही नहीं हुई। अपितु श्री मोहित को ही पंचों द्वारा बिना सिर पैर की दलीलों के आगे झुकना पड़ता था। ऐसा इसलिए था क्योंकि गांव के लोगों के अशिक्षित होने के कारण वे सही परंपराओं को तो बरकरार रखे हुए थे, परंतु कुरीतियां भी मुफ्त में साथ निभा रहे थे। पंचों का यह निर्णय इसलिए सर्वमान्य हो गया क्योंकि गांव वालों का यह सोचना था कि यदि गांव से शहर की ओर जाने वाली यह सड़क बन गई तो नगर से लोग आ जाएंगे, नई आधुनिक चीजें लाएंगे, जिससे गांव की संस्कृति खतरे में आ जाएगी। और अगर देखा जाए तो यह बात कुछ हद तक अब सच साबित हो रही है। कई गांव में, अरे कई गांव क्या, लगभग हर गांव में आज आधुनिकता के नाम पर खेतों से हाईवे निकाल दिए, वो तालाब बंद कर दिए या करवा दिए, वो गांव के बाहर के जंगल भी कटवा दिए। किस लिए? एक विकास के नाम पर। पंचायत के इस फैसले से एक हद तक श्री मोहित भी संतुष्ट था, परंतु वह गांव की तरक्की चाहता था। उसका गांव से शहर में आना जाना था तो शहर की आधुनिकता देखकर वह मंत्रमुग्ध हो जाता था और वो सोचता कि गांव में भी ऐसा वातावरण और सुविधा हो। उसका सबसे प्रथम चरण था गांव की सड़क।
अगर सीधे शब्दों में कहा जाए तो गांव की टूटी फूटी सड़क। उसके लिए उसे पंचायत में निराशा के बाद गांव से निकलकर शहर में विधायक से मिलने चला गया ताकि गांव का विकास हो। अब ये बात किसी तरह गांव के सरपंच को पता चल गई। जैसे ही शिकायत लिखवा कर वह गांव लौटा तो गांव वालों ने उसे आड़े हाथों लिया। श्री मोहित अपनी आंखों के सामने ऐसा दृश्य देख आश्चर्यचकित हो गया, डर गया, मुंह से बोल ही नहीं निकला। गांव के एक पंच ने श्री मोहित को अंतिम चेतावनी दे डाली कि यदि वह शहर से जाकर गांव की परंपरा को नाश न करे। श्री मोहित ने उस समय हाँ में सर झुका लिया, परंतु मन से वह इसके विपरीत सोच रहा था। उसने एक दिन निश्चित किया कि वह चुपचाप रात को शहर जाएगा और इस वाक्य का अंत करेगा, परंतु इस बात की भनक पंच को लग गई थी। ये पंच श्री मोहित का मित्र निकला। श्री मोहित के घर आया और गांव की सड़क के पीछे के छुपे हुए रहस्य, अर्थात उस रास्ते के पीछे छुपा हुआ श्राप जो गांव के कुछ मौजूदा बुजुर्ग लोग ही जानते थे, वो पंच को पता चल गया और वो यह बात अपने प्रिय मित्र श्री मोहित को बताने आ गया। ये सुनने के बाद श्री मोहित डर गया, चारपाई से कांपता हुआ नीचे उतरा और उसी दिशा में देखने लगा जिस दिशा में वो सड़क थी। आंखें लाल, चेहरा पीला पड़ गया था। पंच को एक बार तो लगा कि मानो श्री मोहित अब तो उस सड़क पर जाने की भूल कभी न करेगा, परंतु किसे पता था कि ये कहानी एक रोमांचक मोड़ लेगी। सोते हुए श्री मित्र को श्री, सोते हुए श्री मोहित को अचानक ख्याल आया कि भैया गांव का भला करना है तो कष्ट तो उठाना पड़ेगा ही। ऐसा सोचकर डरते डरते वो सड़क की ओर चल पड़ा। रात का सन्नाटा, घोर अंधेरी रात, खाली सड़क, पक्षियों की डरावनी आवाजें, मानो वो श्राप की बात अब सच सी लगने लगी थी। अरे, कहानी सुनाते सुनाते वो श्राप की बात तो बीच में ही रह गई। पंच ने मोहित को बताया कि आज, आज तक जिस किसी ने उस सड़क बनाने का प्रयत्न किया वो व्यक्ति जिंदा नहीं बच पाया। जिन मजदूरों ने वहां पर काम किया वो काम करने के योग्य नहीं रहे। ये श्राप पूरे नगर में धीरे धीरे फैल गया था, इसलिए कई सालों से इस मुद्दे पर किसी ने कोई प्रयास नहीं किया। कहानी पर वापस आते हैं। श्री मोहित सड़क पर अपनी साइकिल पर डरा डरा जा रहा था। अचानक सड़क के बाईं ओर से श्वेत वस्त्रों में एक अपरिचित व्यक्ति स्वरूप आकर खड़ा हो गया। ऐसा वातावरण, ऐसा नजारा मानो हृदयघात करने वाला था, परंतु श्री मोहित किसी तरह इसे संभालने में सफल रहा। साइकिल स्थिर की और तत्पश्चात साइकिल से नीचे उतर गया। डरता डरता बेचारा क्या ना करता, हनुमान चालीसा का पाठ करने लगा। तभी अचानक उस श्वेत वस्त्रधारी व्यक्ति ने अपना एक हाथ हवा में ज़ोर से घुमाया। तेज हवाएँ चलने लगी, भयानक आवाज़ें। श्री मोहित डरने लगा, परंतु उसने व्यक्त नहीं किया। श्वेत वस्त्रधारी व्यक्ति धीरे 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 श्री मोहित की ओर आने लगा। बची कहानी भाग दो में। यदि हमारी यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस तरह की और वीडियो सुनने के लिए हमारे चैनल हरियाणा आर्मी को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करें हमारी वीडियो को। और मैं आपका दोस्त Mohit Sharma Teontha आपसे इजाज़त चाहूँगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल हरियाणा आर्मी को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा, जय हिंद।